हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले नेक्स्ट जो चार दिन बाजार यहाँ पे चलने वाले, एक दिन बीच में छुट्टी यहाँ पे रहेगी। सो ऐसे कौन से स्टॉक है जो कि बाजार में यहाँ पे हम लोग को हलचलें क्रिएट करते हुए देखने को मिल सकती है, उसी के बारे में इस वीडियो में बात होने वाली है। देखिए दोस्तों, वापस कहना चाहूँगा, हर एक इंडिविजुअल स्टॉक का अपना अपना इवेंट रहता है। मतलब कुछ स्टॉक यहाँ पे पॉजिटिवली रिएक्ट करेंगे, ऊपर जा सकते हैं, कुछ स्टॉक में यहाँ पे प्रेशर देखने को मिल सकता है, मतलब वो नीचे जा सकते हैं। तो हर एक स्टॉक का हम लोगों को यहाँ पे इंडिविजुअली खबर देखना है कि यहाँ पे एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है, एंड उसी के चलते आप लोगों को यहाँ पे कुछ अंदाज़ा आ सकता है। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट कर लेना। सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें टाटा मोटर्स, यस दोस्तों, टाटा ग्रुप के शेयर के ऊपर फोकस रहेगा। टाटा मोटर के रिसेंटली जेएलआर के नंबर भी आ चुके हैं। उसी के साथ साथ टिगोर की अगर हम लोग बात करें, इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड भी उन्होंने बड़ा ऐलान यहाँ पे कर दिया है। जहाँ पे पहले टाटा नैनो का प्लांट हुआ करता था, अभी वहाँ पे टाटा मोटर्स के इलेक्ट्रिक व्हीकल बनना शुरू हो चुके हैं। दिन के बीस से तीस इलेक्ट्रिक व्हीकल वो मैन्युफैक्चर वहाँ पे करते हैं। सो ज़रूर टाटा मोटर के ऊपर आप लोगों ने यहाँ पे फोकस रखना है। बहुत ही शानदार स्टॉक है, आप सभी लोगों को पता है। फ्यूचर का मल्टीबैगर ये सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड उसी के साथ साथ टाटा केमिकल, इस स्टॉक के ऊपर भी फोकस रखना है, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे बात करें और एक यहाँ पे प्लांट है जहाँ पे टाटा मोटर्स यहाँ पे बैटरी बनाने का काम यहाँ पे करने वाली है। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं टाटा केमिकल, टाटा मोटर, ये दोनों स्टॉक्स ऐसे हैं जिनके ऊपर आप लोगों का ज़रूर यहाँ पे फोकस रहना चाहिए। एंड जब टाटा का नाम ही सामने आ रहा है तो दोस्तों टाटा कंज्यूमर इस कंपनी का ऊपर भी आपका फोकस रहना चाहिए। फोकस इसीलिए दोस्तों क्योंकि ये कंपनी निफ्टी फिफ्टी में एंट्री तो ऑफिशियली मतलब अनाउंस तो हो चुका है, मार्च जैसे ही खत्म हो जाएगा एंट्री हो जाएगी, बट अभी तक उस लेवल का जोश इस कंपनी में देखने को नहीं मिला है, जो कि न्यूज़ के चलते हर किसी निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक में हम लोगों को एंट्री करते वक्त देखने को मिलता है। सो कंज्यूमर के ऊपर भी आप लोगों का फोकस ज़रूर यहाँ पे रहना चाहिए। भागने के लिए दोस्तों एक चंद बोलते हैं ना, मार्केट में अगर तेज़ी आ गई तो ये स्टॉक सबसे ज़्यादा तेज़ भाग सकता है, ऐसा मेरा अनुमान है। सो ज़रूर इस कंपनी के ऊपर भी आप लोगों ने फोकस ज़रूर बनाए रखना है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें मुथूट फाइनेंस, आप सभी लोगों को पता है हम लोगों ने इससे रिलेटेड अभी एक डिटेल वीडियो भी बनाया है। मुथूट फाइनेंस की अगर हम लोग बात करें, जो उनके चेयरमैन है उनकी हम लोग को डेथ देखने को मिली, पुलिस इन्वेस्टिगेशन अभी भी वापस सब कुछ चालू है। एंड अगर न्यूज़ देखा जाए तो डेफिनेटली ये नेगेटिव न्यूज़ है। सो इसका इंपैक्ट ज़रूर हम लोग को मुथूट फाइनेंस के शेयर के ऊपर कल यहाँ पे देखने को भी मिल सकता है। मैं वापस कहना चाहूँगा, इसका अर्थ ये नहीं कि मुथूट फाइनेंस का शेयर खत्म हो गया या फिर और कुछ हो गया, बट ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि जो पेन रहेगा वो ज़्यादा देर तक हम लोगों को देखने को भी मिल सकता है। तो लॉस में नहीं निकलना है, ये मैं ऑलरेडी यहाँ पे बोल चुका हूँ। सो मुथूट फाइनेंस के लिए हम लोग कह सकते हैं बुरी खबर है। एंड यहाँ पे प्रेशर के चांसेस, गिरावट के चांसेस हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं।
देन हम लोग बात करें येस बैंक के ऊपर आप लोगों का एक फोकस रहना चाहिए, क्योंकि आप सब लोगों ने देखा है येस बैंक एंड उसी के साथ साथ पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस, इन दोनों की पार्टनरशिप हो चुकी है। इसका अर्थ ये नहीं कि इन दोनों स्टॉक में कोई रॉकेट वाली तेजी आएगी, सिर्फ आप लोगों ने अपडेट के चलते इन दोनों स्टॉक के ऊपर नजर रखनी है, दैट्स इट, इतना ही मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा। देन अगर मैं बात करूँ दोस्तों पीवीआर के ऊपर फोकस रखना है। एक पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे सामने आ रही है, पीवीआर ने अपना लक्ष्य यहाँ पे बढ़ा लिया है। कौन सा लक्ष्य है तो चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। पीवीआर यहाँ पे इन्वेस्ट करने वाली है up to 150 crore in a new properties this year. 2021 की बात यहाँ पे हो रही है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, आप देख सकते हैं लगभग 30 से 40 स्क्रीन की यहाँ पे वो बात कर रहे हैं, हमारे इंडिया की बात करें नेक्स्ट फिस्कल में, एंड समवेयर अराउंड उनका जो टारगेट है यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 23 तक वो हज़ार स्क्रीन तक का टारगेट यहाँ पे लेके चल रहे हैं। सो समवेयर अराउंड 150 करोड़ फिलहाल वो बीस, तीस से 40 स्क्रीन में खर्च यहाँ पे करने वाले इस साल की अगर हम लोग बात करें तो पीवीआर के लिए ये न्यूज़ ज़रूर पॉजिटिव है, ये आप लोगों को पता है। मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से पहले ही बता चुका हूँ, पीवीआर से मैं एग्जिट हो चुका हूँ एंड ये स्टॉक खराब नहीं है, बट जब तक ये कंपनी अपने नंबर्स जो बैलेंस शीट पीएनएल अच्छे नहीं दिखाते तब तक इस कंपनी में मैं निवेश नहीं करूंगा। मैं ऑलरेडी आप लोगों को ये चीज़ें बोल चुका हूं एंड इसी का इंपैक्ट भी हम लोग को देखने को मिल चुका है। अगर आप इस कंपनी का चार्ट पैटर्न भी देखोगे, ये देखिए ये कंपनी यहाँ से यहाँ तक तो जरूर थी, बट कोविड के वजह से ये कंपनी रिकवर तो थोड़ा सा जरूर कर पाई है, बट अपना पुराना लेवल अभी तक अचीव यहाँ पे नहीं कर पाई है। सो ये भी पॉइंट आप लोगों ने जरूर नोट करके चलना चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें रिलायंस होम फाइनेंस लिमिटेड, इस कंपनी से मैं ऑलरेडी आप लोगों को बोल चुका हूँ कि कंप्लीटली दूर रहना है और एक डिफॉल्ट का केस हम लोग को इस कंपनी का देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पे हम लोग को गिरावट के चांसेस देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे एक भी शेयर आप लोगों ने नहीं खरीदना है, ना तो इस कंपनी को आप लोगों ने मतलब बोलते हैं ना देखना भी नहीं है, मतलब खरीदने भी नहीं, क्योंकि अगर आप सोच रहे हो एक शेयर भी आप लोगों ने यहाँ पे नहीं खरीदना है। सिर्फ अपडेट के हिसाब से मैंने बताया कि यहाँ पे भी और एक नेगेटिव अपडेट देखने को मिल चुका है। अभी एक स्टॉक यहाँ पे ढाई रुपये तक आ चुका है, जो पहले किस ज़माने में अगर हम लोग बात करें हंड्रेड रुपये का हुआ करता था, तो इतने नेगेटिव खबरें हो चुकी है। सो इतने से नेगेटिव खबर से ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट हम लोग ज़रूर कह सकते हैं, आप देख सकते हैं Reliance home finance default loan repayment to the P N S B bank. So हम लोग जरूर कह सकते हैं इसके चलते, और ये देखिए कितने का है, 40 करोड़ का लोन का रिपेमेंट का डिफॉल्ट है, तो ये जरूर इस कंपनी के लिए नेगेटिव खबर है, शायद से लोअर सर्किट भी देखने को मिल सकता है, तो यूजुअली आप लोगों ने अवॉइड करना है। देन अगर हम लोग बात करें एंटायर ऑटो सेक्टर, सो दोस्तों ऑटो सेक्टर के लिए यहाँ पे बताया जा रहा है जो कि अभी लोग नए गाड़ियाँ खरीदेंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदेंगे, वापस उनको इंसेंटिव देने की बात यहाँ पे सरकार ने की है, नितिन गडकरी जी ने की है। पुरानी गाड़ी है उनको उन्होंने बताया जल्द से जल्द आप जितना हो सके उनको डिस्पोज कर दो, राइट। एंड जो नई गाड़ी अगर आप लोग खरीदोगे तो अलग-अलग इंसेंटिव आप लोगों को मिलेंगे, अलग-अलग छूट यहाँ पे मिल जाएगी अगर आप लोग बाय करते हो तो। तो ये न्यूज़ ऑटो सेक्टर को बूस्ट करने वाली है, तो ज़रूर आप लोग ऑटो सेक्टर के जितने भी शेयर्स है उनके ऊपर कल ज़रूर फोकस यहाँ पे रख सकते हो। देन अगर हम लोग बात करें क्रूड ऑयल, दोस्तों क्रूड ऑयल में लगातार हम लोग को बढ़ोतरी देखने को मिली है एंड इसका जो इम्पैक्ट रहेगा वो हम लोग को ऑयल सेक्टर के ऊपर जो ये कंपनी है इनके ऊपर पड़ते हुए देखने को मिलेगा। सो ऑयल कंपनीज के ऊपर फोकस रखना है। एंड केमिकल सेक्टर की बात करें, यूजुअली केमिकल के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट रहेगा क्योंकि उनके लिए ये रॉ मटेरियल का काम करती है। सो क्रूड ऑयल से रिलेटेड ये जो खबरें हैं इसका इंपैक्ट केमिकल सेक्टर्स की कंपनी के ऊपर पड़ेगा अगर मैं बात करूँ तो। एंड अगर देखा जाए तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आप लोगों के सामने यहाँ पे क्रिएट हो सकती है। देन अगर हम लोग बात करें हेरम्बा इंडस्ट्री, मतलब जिसका आईपीओ हम लोगों को ज़बरदस्त लिस्ट होते हुए देखने को मिला था, तो इसके ऊपर भी आप लोगों ने फोकस रखना है, देखना है कि नेक्स्ट दिन मतलब मंडे के दिन, उसी के साथ साथ मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, जब तक मार्केट यहाँ पे चल रहा है कैसा ये परफॉर्मेंस देता है, इसके ऊपर भी आप लोगों ने फोकस जमा के ज़रूर रखना है। देन दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो मैजेस्को, इस कंपनी के ऊपर भी फोकस रखना है। अभी फोकस मतलब क्या, सिर्फ स्टडी करने के लिए लोअर सर्किट यहाँ पे लग चुका है, ये लोअर सर्किट कब खुलेगा ये किसी को भी नहीं पता है। तो मैजेस्को के ऊपर सिर्फ आप लोगों ने फोकस रखना है, इतना ही मैं आप लोगों को बोल सकता हूँ। सो दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग बात करें पावर ग्रिड की, तो वापस कहना चाहूँगा पावर ग्रिड में हम लोग को चार रुपये का यहाँ पे डिविडेंड देखने को मिला था एंड उसका एक्स डेट है कल आठ मार्च। सो डेफिनेटली मैं कहना चाहूँगा कि पावर ग्रिड अगर किसी के पास भी रहेगा तो पैनिक की कोई ज़रूरत नहीं। कल ये स्टॉक हम लोग को चार रुपया नीचे खुलते हुए, मतलब एक्स डेट आप सब लोगों को पता है एडजस्ट होते हुए यहाँ पे खुलते हुए देखने को मिलेगा। सो ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए थी, इसीलिए पावर ग्रिड से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच चुकी है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें मैरिको, मैरिको के ऊपर भी फोकस रखना है क्योंकि साढ़े चार रुपये का डिविडेंड इस कंपनी ने यहाँ पे दिया है एंड इसका जो एक्स डेट है दोस्तों दस मार्च है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं दस मार्च के एक दिन पहले नाइन्थ मार्च यहाँ पे आ जाता है। सो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे इस कंपनी के ऊपर भी फोकस रहेगा। बहुत सारे ऐसे रिटेल इन्वेस्टर रहते हैं जो कि यहाँ पे डिविडेंड के चलते यहाँ पे स्टॉक्स में बाइंग करते हुए हम लोग को कभी-कभी देखने को मिल जाते हैं। सो वापस कहना चाहूँगा जिनके भी पास मैरिको है उन्होंने ज़रूर यहाँ पे होल्ड करना चाहिए। एटलीस्ट मैं कह सकता हूँ दस तारीख को तो आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे होल्ड करना चाहिए। इसके फर्दर भी कंटिन्यू करोगे तो कोई गलत बात नहीं रहेगी, ये बहुत ही शानदार स्टॉक है। सो मैरिको के ऊपर भी आप लोगों का फोकस इस हफ्ते यहाँ पे बनते हुए आप लोगों ने ज़रूर रखना चाहिए। देन दोस्तों हमेशा की तरह आप सभी लोगों को पता है हर हफ्ते हम लोग रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर तो फोकस रखते ही है एंड उसी के साथ साथ उसके साथ चलने वाला और एक स्टॉक फ्यूचर रिटेल, इन दो स्टॉक्स के ऊपर हमेशा फोकस रखना है। कभी भी कोई भी न्यूज़ यहाँ पे कोर्ट से हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल सकती है। आप सब लोगों को पता है एक ट्रायंगुलर जो बना हुआ है, कभी भी यहाँ पे न्यूज़ आ सकती है। सो ज़रूर आप लोगों ने इन स्टॉक्स के ऊपर भी यहाँ पे फोकस ज़रूर बना के रखना चाहिए। आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे जो ये हफ्ता है चार दिन ही मार्केट यहाँ पे चलने वाला है। सो इन स्टॉक्स के ऊपर आप लोगों की खास नजर यहाँ पे रहनी चाहिए, जो कि मैंने आप लोगों को बताया कि कौन से स्टॉक में पॉजिटिव खबरें एंड कौन से स्टॉक में नेगेटिव खबरें, तो उस हिसाब से हम लोग को वो स्टॉक बाजार को यहाँ पे हिला सकते हैं, ये मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। और भी बहुत सारे स्टॉक्स है, आप लोग अकॉर्डिंगली वहाँ पे स्टडी कर सकते हो, बट कुछ स्टॉक्स मैंने आप लोगों को यहाँ पे फिलहाल बता दिए। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो जरूर वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।